नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to our channel and to a very important topic जिसमें हम कोशिश करेंगे जानने की district magistrate, collector या फिर district officer के बारे में Basically, आज का जो मुद्दा है, it is to know about the district administration, district कैसे अलग-अलग divisions पे काम करता है, मैंने इसको समग करके कोशिश की है बताने की आपको की pan-India basis पे अलग-अलग जगे पे किस post को किस नाम से बोला जाता है और अगर हम अगली बार कभी भी district administration को observe करेंगे, तो किस बिहाफ पे, किस basis पे करेंगे तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले हमेशा याद रखना कि district administration को आप overall तीन तरीके से divide कर सकते हो जो सबसे important part है वो middle में लिखा हुआ है जो कि हमारे cotology अर्थ शास्त्र में बोलके गए थे revenue part जो होता है किसी भी state का सबसे बड़ा part होता है और starting level जब मैं आपको इसकी history पढ़ाऊँगा अच्छा, in our future lectures we will also discuss about the historical perspective की हमारे collector का क्या role था history में कैसे ये evolve हुआ, क्या इसके functions हैं आज की तारिक में सब पर हम बात करेंगे तो दोस्तो revenue part जो है किसी भी state की सबसे important part होता है तो district administration का सबसे बड़ा division, सबसे important division जो है वो होता है revenue administration and of course, कौन head करता है इसको district officer या फिर collector, नाम ही collector, revenue collect करना second जो division आता है वो आता है law and order का, जिसमें की जब district officer अपने functions को करते हैं उसको क्या बोलते हो आप district magistrate, DM साब इसी के बाद आता है district officer का एक और बहुर थी important काम जिसको बोला जाता है development administration यह development administration जिसने भी पंचायती राज के सारे videos देख लिए हैं, वो पहले ही समझ गया होगा ठीक है, फिर भी मैं इस video में भी समझा दूँगा, तो चली चलते हैं सबसे पहले आपको समझाता हूँ revenue administration कैसे चलता है, जैसा मैं आपको बताया है district level पे जो revenue collection की authority और responsibility दी गई है, वो किसको दी गई है, हमारे district officer मतलब की collector साब को districts को further बहुत सारे subdivisions में बाटा जाता है districts को further किसमें बाटा जाता है, subdivision और subdivision को कौन head करेगा, subdivision officer या subdivision magistrate यह हमको याद रखना था southern states में, इंडिया के southern states में यही subdivision को जो head करता है, वहाँ पे आप इसको sub collector भी बोल देते हो, ठीक है, यह difference रिता है, देखो दोस्ट हमारे आपे district administration जो है, वो किसी भी एक district, किसी भी एक state के एक district में और दूसरे state के एक district में, बहुत अलग-अलग तरीके से हो सकता है, in fact मैं आपको यह बताऊं कि एक state में ही अगर दो district को observe किया जाए, तो वहाँ भी आपको difference देखने को मिल सकता है, तो इसलिए ध्यान रखना, district को subdivision, district को किसमे divide करते है, subdivision, head gone करेगा, subdivision officer या, subdivision magistrate, वही अगर southern states की बात करें, तो कौन head करेगा, sub collector, ठीक है, subdivision को further divide किया जाता है, बहुत सारी तहसिल्स में, अब तहसिल्स को कई जगे महल्स बोला जाता है, कई जगे तालुकास बोला जाता है, और तहसिल, कौन head करेगा, तहसिल्स दार, तो यह हमको याद रखना था, और महल्स बोलोंगे, तो वहाँ पे कौन करेगा, महलुका, ठीक है, तो इस तरीके से इस तालुकास के नीचे, भी एक और डिविजन रहता है, जिसको हम बोलते है, सरकल, सरकल बोलते है, महरास्टर में, शिर्का बोलते है, तमिल नाडू, अगें देखो, सदन में अलग नाम आ गया, परगाना, नॉर्थ परगाना, आपने सुनाओ गाना, हिस्ट्री पढ़त परगाना, और फिरका में आपको समझ में आ गया होगा, इसकी जो पोजिशन लेते हैं, हेट जो होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, आप ये बहुत बहुत बहुतर तरीके समझ गए होगे, चलता हूँ आपको लेके दूसरे डिविजन पे, लॉइन और, बहुत इंपोर्टे हैं, मगर सबसे पहली चीज ध्यान रखना, कई जगे आपको, अफको सुपरिंटेंडर आफ पुलिस तो आप सब जानते ही हो, मगर लॉइन और में भी आपको दो चीज़े देखने को मिलेंगी, जो जनरली हमारी मेट्रो सिटी जैसे की मुंबई, देली, वहां पे कमिशन सिस्टम चलता है, ठीक है, तो वहां पे आपको देखने को मिलेंगे, कमिशनर साथ, तो ये चीज़ हमको ध्यान रखनी है, तो चलते हैं, लॉइन और पे, लॉइन और अगें, फाइनल रिस्पोंसिविलिटी जो है, वो किसकी है, दिस्ट्रिक ऑफिसर, या फिर दिस्ट् जो है, he was assisted by the superintendent of police of the same district, इसी कारण से बोला जाता है, जो आप एक debate देखते हो न, कि कैसे DM जो है, वो SP से उपपर हो जाता है, तो इस कारण से क्योंकि SP जो है, वो उनको assist करता है, यह हम functions में जब पढ़ेंगे, तो आपको और बहतर तरीके समझ में आएगा, तो जैसे मैंने आपे लिखा हुए, SP साब assist करेंगे, और SP साब assist क्यों करेंगे, क्योंकि जो police force है, उस police force को जो head करते है, वो होते है, SP साब, ठीक है, फरक समझ में आ रहा होगा आपको, police force को head करेंगे, SP साब, और SP साब assist करेंगे, district magistrate साब किस चीज में assist करेंगे, मदद करेंगे, law order maintain करने में, इसी कैसा, अब आपका सवाल होगा, कि कई जगे हमने senior superintendent of police भी सुना है, तो यह क्या होता है, तो दोस्त, जो बड़ी district सोती है कुछ, वहाँ पे senior superintendent of police एक post और create कर दी जाती है, और इसके नीचे SP को रख दिया जाता है, यहाँ पे जो SP है, अब यह district magistrate को assist को assist करेंगे, यहाँ पे अब यह SP जो है, वो senior superintendent of police को assist करेंगे, और वो finally किसको assist करेंगे, आप जानते हो collector साब को, तो यहाँ पे कैसा division होता है, एक बार यह देख लेते हैं, सब सोपर होगा district, जैसा मैं आपको बताया, SP साब हो district officer जो है, वो कैसे मिलके काम कर रहे है, district के नीचे further division होता ह है, जिसमें head करते हैं, DSP साब, deputy superintendent of police, ठीक है, और इनके division को क्या बोलते है, sub division police area, इसके नीचे वाला area होता है, police circles, इसको बोलते हैं, यहाँ पे रहते है, senior inspectors, इसके नीचे आता है थाना, यह थाना, वही थाना है, जहाँ पे direct citizen का interaction होता है, हमारे police system से, इसी कारण से, सबस होँआ, towns में, town inspector TI, इसे के बाद में head किया जाता है, sub inspectors, अब sub inspectors, जैसे मैंने लिखा हुआ, headed by sub inspectors, मैं आपको भी बता दूँ, जैसे में आपको town inspector TI जो बता रहा था, यह प्रमोटी post होती है, जो की senior sub inspector बनता है, इसे के साथ कई जगे station house officer भी बोला जाता है, जो head करते है इस थाना को, इसका सबसे निचला इस्तर जो होता है, सबसे नीचे वाला जो division होता है, further थाना sub divided होते है, चौकीज में, इस चौकीज को head करते है, assistant, sub inspector, या फिर constables, तो मैं उमीद करता हूँ कि law and order आपको बहुत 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 तरीके समाज में आगया होगा, revenue administration हम पढ़ चुके है, development administration में, again, district officer या collector का बहुत important role रहता है, जैसा मैंने आपको जब पंचायती राज पढ़ाया था, तो मैंने आपको बताया था, कि देखो, वहाँ पे जो leaders आ रहे हैं, जिनको लोग चुनके भेज रहे हैं, they don't have particular knowledge about the matter, how to solve problems, तो उनको assist कौन करता है, divide किया जाता है, subdivision और subdivision को divide किया जाता है, blocks में, इस block में block development officer भी होता है, और इन ही blocks को, जैसा हमने पंचायती राज में पढ़ा था, कि आप further किसको divide करते हो, village में, और इस तरीके से जो district officer है, वह इन सब को coordinate करने में मदद करता है, तो दोस्तों, this is all about the functioning and the specifications of the district administration, I hope आपको lecture अच्छा लगा होगा, अगर हाँ, channel को subscribe कर सकते हैं, video को like कर सकते हैं, also you can share with your friend, so that you can have a fruitful discussion on this topic for the post which you are aspiring for, in the end, keep shining, have a good day, thank you for hearing us.